हेलो एवरीवन, आज की वीडियो ना सिर्फ इग्नू स्टूडेंट बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो भी स्टूडेंट है या फिर एल्डर भी आप कह सकते हो, जो भी बुक लवर है, उन सब के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इसमें आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाली हूँ जिसके थ्रू आप किसी भी तरह के बुक को फ्री में डाउनलोड करके ऑफलाइन ऑनलाइन जैसे मन करे वैसे पढ़ सकते हो। ओके, सो ये बुक डाउनलोड करने के लिए आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, इसमें आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बुक, फिक्शन या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए जितनी भी बुक आती है वो सारे बुक आप इसी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। ये सिर्फ एक वेबसाइट है जिससे सारी बुक डाउनलोड हो जाएगी और मैं अभी आपको एक बुक डाउनलोड करके भी दिखाऊंगी और आपको वही सेम स्टेप को फॉलो करना है। ओके, सो आज मैं आपको यूनिवर्सिटी लेवल पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो बुक आती है physical chemistry by Peter Atkins, मैं वो आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगी। इसमें लगभग सभी तरह के बुक आपको मिलेगी। Still if you are not able to find them, आप मेरे को कमेंट करके बताना, मैं आपको बताऊंगी कि वो बुक अवेलेबल है या फिर नहीं है। Okay, so let's get started. Okay, so ये है वो वेबसाइट, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। आप करना है कि बस उस लिंक पे क्लिक करना है और वो आपको इस पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा। इस पेज पे आपको कुछ नहीं करना है, जो सर्च बॉक्स दिख रहा है ना, उस सर्च बॉक्स में आपको सिर्फ अपने बुक का नाम और ऑथर का नाम लिखना है। बाकी जो चीज़ जैसे है वो उसे वैसे ही रहने देना है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप कैटेगरी, बस सर्च बॉक्स में अपने बुक का नाम और ऑथर कि मैं यहाँ पे अभी आपको फिज़िकल केमिस्ट्री की बुक डाउनलोड करके दिखा रही हूँ। सो सबसे पहले मैं लिखूँगी फिज़िकल केमिस्ट्री। पहले आप अपनी बुक का नाम लिखोगे, like physical chemistry, then comma दे करके जो उसके ऑथर है आप उनका नाम यहाँ पर मेंशन करोगे। जैसे कि इसमें कौन थे, पीटर एटकिंस थे, तो यहाँ पे हम लोगों ने पीटर एटकिंस का नाम यहाँ पे लिख दिया। और अब आपको कुछ नहीं करना, डायरेक्ट सर्च पे जब आप क्लिक करोगे तो आप दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। और इसमें ये जो इतनी सारी लिस्ट दिख रही है, ये सारी लिस्ट इसी बुक की है। मतलब बुक के कई बार लेटेस्ट वर्जन भी होते हैं, कुछ ओल्ड वर्जन्स होते हैं, तो वो सारे वर्जन आपको यहाँ पे मिलेंगे। सो जब भी आप बुक डाउनलोड करो, सो बुक सेलेक्ट करने से पहले आपको लेटेस्ट एडिशन देखना है कि लेटेस्ट एडिशन कौन सा है और कौन सी बुक में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ़ पेजेस है। मैं पर्सनली जब भी बुक डाउनलोड करती हूँ तो यही देखती हूँ। Okay, and one more thing, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी बुक सर्च करोगे तो उसकी इतनी लंबी लिस्ट आएगी। मतलब जो फेमस ऑथर वगैरह होते हैं उन लोगों की बुक मतलब और भी बुक पब्लिश्ड होती है, इस वजह से वो सारी लिस्ट यहाँ पे शो कर देती है। इसलिए आप सबसे पहले टाइटल को चेक कर लेना, देन उसके बाद latest edition and number of pages जिसके ज़्यादा होंगे वो आप सेलेक्ट करना। जैसे कि मुझे यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं यहाँ पर रेड मार्क कर रही हूँ, ये डाउनलोड करनी है। इसका टाइटल भी सेम है, ये लेटेस्ट एडिशन भी है और इसके नंबर ऑफ़ पेजेस भी ज़्यादा हैं। ओके, अब हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखो एक और नया पेज खुल जाएगा और उस बुक का फ्रंट पेज होगा। अगर अभी भी डाउट है आपको कि ये वो बुक नहीं है तो आप पीछे जा कर के कोई और सेलेक्ट कर सकते हो। सो, मैं जो डाउनलोड कर रही हूँ वो यही बुक है। अभी यहाँ पे एक सेक्शन है मिरर सेक्शन, यहाँ पे आपको फोकस करना है, बाकी और कुछ भी लिखा हुआ है उससे कोई मतलब नहीं है। मिरर सेक्शन से ही हमारी बुक डाउनलोड होगी। यहाँ पे मिरर सेक्शन का मतलब है ये बुक आपकी इंटरनेट पे कहाँ कहाँ स्टोर की गई है। सो, मैं हमेशा आपको फर्स्ट और सेकंड लिंक से ही डाउनलोड करने की एडवाइस दूँगी, क्योंकि मैंने अभी तक जितनी भी बुक डाउनलोड की है वो उसी से की है। सो, मैंने सेकंड लिंक पे क्लिक किया। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना, ऊपर जो गेट लिखा हुआ है उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट पे क्लिक करोगे सो आपके बुक डाउन स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि सकते हो पीटर एटकिंस के बुक सेकेंड नंबर डाउनलोड हो रही है। जैसे ही ये आपके बुक डाउनलोड होगी सो ये पीडीएफ रीडर से आपको ओपन करना है, क्योंकि ये बुक पीडीएफ फाइल में है। सो ये देखो आप, ये बुक हमारी ओपन हो गई है फिज़िकल केमिस्ट्री। इसमें 1085 पेजेस है। ये बुक आप फ्री में पढ़ सकते हो। लगभग इसी तरह आप अपने कोर्सेज़ के बुक या फिर कोई भी फिक्शन नॉवल जो भी है आप इसी तरह फ्री में पढ़ सकते हो बिना कोई पैसे खर्च किए। बेसिकली ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं कई बार बुक्स को परचेज़ करने के लिए। सो अभी ऐसा पैसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप इस वीडियो में जो भी स्टेप्स दिए गए हैं उसको बिल्कुल वैसे ही फॉलो करो तो आपकी बुक डाउनलोड हो जाएगी। कभी-कभी नेटवर्क इशू की वजह से बैड गेटवे लिखाता है तो आप एक दो बार ट्राई करोगे तो वो बुक भी आपकी डाउनलोड हो जाएगी। अभी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो मुझे आपको बतानी है कि ये जो फ़ाइल हम लोगों ने डाउन मतलब बुक जो हम लोगों ने डाउनलोड की ये पीडीएफ में थी, लेकिन बुक रीड करने के लिए या जो भी फाइल्स आती हैं वो तीन फॉर्मेट में आती है, पीडीएफ, E P U B and M U B I. P D F है तो वेल एंड गुड, सबके मोबाइल में पीडीएफ रीडर होता है, आराम से वो ओपन हो जाती है। लेकिन कई बार ई यू पी बी और एम यू बी आई जो होते हैं वो एक्सटेंशन हमारे मोबाइल में सपोर्ट नहीं करते हैं। बाद में सोल्यूशन बता रही हूँ, उसका भी सोल्यूशन यहाँ पे बताने वाली हूँ।
सो don't worry, मैं।
सबसे पहले हम लोग पीडीएफ फाइल को देख लेते हैं। जैसा कि अभी हम लोगों ने जो फिज़िकल केमिस्ट्री डाउनलोड की, तो यहाँ पे आप लास्ट में देखो उसके एक्सटेंशन में क्या लिखा हुआ है, पीडीएफ लिखा हुआ है। सो इसे ओपन करने में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये ईज़िली ओपन हो जाएगा। मगर जो E P U B file होगी यहाँ पे पीडीएफ की जगह पर वो लिखा होगा। सो उसे ओपन करने के लिए आपको अपने मोबाइल में एक प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और फिर आप उसके थ्रू उसको आराम से उस बुक को पढ़ पाएंगे। ठीक है। सो यहाँ पे मैंने for E U P B and M U B I file extension आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। अगर आप Android यूज़र हो सो मून प्लस रीडर करके एक ऐप होगा, मेरे में ये पहले से इंस्टॉल है, मैं इसे बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी अच्छा ऐप है। और अगर IOS या फिर Window हो आप लोग, सो एफ बी रीडर करके आता है, आप इससे डाउनलोड कर लो। ये दोनों ऐप पे आप कोई भी फ़ाइल आराम से पढ़ सकते हो। ओके, अगर आपको E U P B file या M U B I file को डाउनलोड करने में प्रॉब्लम होगी तो आप मुझे बताना, मैं एक दूसरी वीडियो में वैसी फ़ाइल से बुक को डाउनलोड करके दिखाऊंगी। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि मतलब किसी भी वेबसाइट के बारे में ऐसा पायरेसी या फिर कॉपीराइट का इशू है, सो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो so you can go and purchase it. But जो स्टूडेंट्स अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से नहीं बुक को अफोर्ड कर पा रहे हैं, सो ये वीडियो उनके लिए है और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो जिन्हें इसकी ज़रूरत है। Okay, so enjoy reading, thank you.